तो इसका नाम है अच्छा मैं आपको बता दू यह जो सलेवस है जो हम पढ़ने वाले हैं वह राजस्तान कोटा और जोद्पुर इनुशिटी में भी यही चलता है तो जनरली हम देखा जा तो यह थार यह का जो हुश्सा है वह जिजी टुई और है यह हैंश् कर दोनों पर काम आये यह जयाए है तो हम सो इससी से स्टार्ट कर रहे हैं तो कम पेसिक सी चीज लेके जलते हैं जिसका का हमारा पहला चेप्टे का नाम है तो रियल लंबर सिस्टम तो रियल लंबर सिस्टम के बारे में हमको बात करनी चाहिए रियल लंबर सिस्टम में कुछ नॉटेशन से जो आपको ध्याद में रखने पड़ेंगे नॉटेशन क्या होते हैं उनको अपन देख लेते हैं एक त अच पाई लिखा होता ना तो आपकी उले के अंदर ऐसे एक फाई बना होगा इसको बहुत के अंपिटी सेट या नल सेट क्या बोलते इसको MPT set करे देखे अपने इसको MPT set यह notation नहीं या दखना है MPT का मतलता है Rikt इसको बोलता है Rikt Samuchaj मैं ending दोनों लिफता हूँ चलूँ हाँ तो यह तो होता है Rikt Samuchaj एक notation होता है U N L 11 N N के बारे में आप जानती होंगे यह होता है सेट्स ओफ नेचिरल नंबर सेट ओफ नेचिरल नंबर्स इसको हम लिखते हैं से नेचिरल नंबर होता है प्राकत संख्या अगर मैं इसको इन्दे में लिखू प्राकत संख्या का समुच्य यह होता है तो प्राकत संख्या को समुच्य को हम बोलते हैं इसके बाद लिखा होता है वो के अंदर Z लिखा होगा या फिर I लिखा होगा इसको बोलते हैं SET OF INTEGERS यह बहुत काम आएगा INTEGERS को बोलते है PUNK है न? उसके बाद में Q लिखा होता है Q का मुद होता है SET OF RATIONAL NUMBER रेशनल नमबर इसको बोलते हैं परिमे संख्या है ना परिमे संख्या का जो समूचे बनता है उसके बाद कर रहा है परिमे संख्या फिर हम बात करते हैं आर यह था सेट सोफ रियल नमबर रियल नमबर तो यह कुछ नॉटेशन से जो आपको याद होना चाहिए तब ही अपन आगे के कुश्शन कर पाएंगे मैं सारा कंटी में आपको न लिखांग क लिकांग हार आप इस ही टाप लिए हम आ लेगाटी को करने आगे चाहिए तो transit July कि देखा जाया तो तो है कि इनक होता है एडिशनक मो इसको लिखते हैं से प्लस लिखत utan कि और होता बेट है कि इसको बन बोलते हैं मल्टिप्लाय का साइन आता है यह वाला है तो यहां पर हम इंग दो ऑप्रेशन्स के बारे में डिटील से बात करने वाले जोड में क्या होता है वैसे बैसिक सी चीज़े आपने कुछ पढ़ रख्योंगी लेकिन मैं फिर से इसको एवा रिवाइस करा चाहता हूं ताकि आपको कुछ चीजे याद हो जाए तो उनमें कुछ ओप्रेशन्स थे अगर आपको याद हो तो मैं कुछ ओप्रेशन्स लिख दू या फिर इलजेब्रा लीडू है तो इसमें कुछ चीजे पढ़ता है पर पहले तो पहली चीज हम पढ़ रहें क्लोज क्लोजर नहीं एसोसेटिव लेलते हैं ध्यान दे इस चीज को याद करना अच्छे से समझना ये तीन-चार किताबों में काम आने वाला है असोसेटिव को हम बोलते हैं सहाचारियता सहाचारियता है ना सहाचारियता क्या कहती है कि आपने दो-तीन एलिमेंट ले लो है ना जैसे आपने तीन एलिमेंट लिये हम बता इसको आपने एक एलिमेंट लिया एक एलिमेंट लिया पी और एक एलिमेंट लिया सी ये तीन एलिमेंट है आप पहले ब्रेकेट को उधर लगा दीजिए और फिर बाद में प्राइक बिशे क्यों लगा दीजिए यह आपका एंसर छेहां पर कभी भी गलत नहीं होगा यह अर्शोशीटीव गारूल होता है अभी किसके लिए लागू होता है कभको लागूता उसके बारे में वो घर ले कइसे लगता है इसको भी समधना पड़ेगा तब क्या करता है मैं अग्लीप्ला में कि यह कुछ स्टेप से रहता है असो सीडिव प्रोपर्टी स्कूपन क्याते हैं मैं एक साथ दोनों को बारे हम समझा रहा हूं अब क्या होता है अब को बताओं आपने वाणा कि एक वल टू ले लो और सी को फूलो करवागे दो को इस ब्रेकेट का मतलब क्या होता है कि पहले आप ब्रेकेट को सोल करें तो आप यहां पर रख के दोखो अगर आप LHS की बात करते हो इसके लिए तो यहां पर गयाएगा आप यहां पर लिखेंगे तो हमारे पास मिलेगा क्या ब्रेकेट को सोल कि आपने वन प्लस तू तो यह कोई डिकन नहीं है अच्छा और फिर देखते हैं और इस में क्या राइट इन साइड में लिखा है फिर बी लिखा और फिर से लिखा अब क्यों ब्रेकेट यहां लगा हुआ तो एक चीस्तों को पता होगे न बोड मास का रूल बोड मास हम सॉलिशन तो वही से करते हैं पहले ब्रेकेट भी ब्रेकेट के साथ मुल्टिप्ला अगरा जो हम सोल करते हैं तो ब्रेकेट फॉर 2 उब्लस रहाए का सहाचारी होते हैं यह मैं कहना चाहरा हूं असोसेटिव खुत हैं क्या मल्टिप्लाइब यह रूण होल्ड करता है क्या क्या मल्टिप्लाइब यह रखता है क्या हम इसके बात करेंगे तो वही आप अग्जाम्पल लेलो कोई दिक्र भी है यह लेट आप लिया एक वल टो लिया टू उट से इक वल टू लिया और आप चेक कर लें एलें से सारे जास दूनुन रखके देख लें लेट देखें तो वान इंटू टू इंटू फोर यह लगा दीजिए किता आगए टू इंटू और यहां पर हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा टाइट टो आट ञाहं लिए ना तो मतलब यह किना चारा हूं बटिप्लाय ऊर एडिसन दोनों क्या होते हैं यह द्यान इकीना इंटे निन और यह भी आ सब्सक्राइब उपर यह चेक करने वाले कि वाकई पर होता है या नहीं होता है ठीक है तो यह पहली प्रोपर्टि अमारी कौन से होती है असोचिटी होती इडिशन और मुटिप्लाय के लिए कि अब आगे देखते हैं कि इसको नोट कर ले अब हम आगे देखते हैं वह एक प्रॉपर्टी ओर होती है कम्मिटेटिव होती है यह ना दूसरी प्रॉपर्टी हमारे पास होती है कम्मिटेटिव इसको हिन्निम बोलते हैं क्रम विने मैदा क्रम विने मैदा एक प्रोपर्टी यह होती है करम भी नहीं था फिर देखो में लाइन खीचे रहो उसका अनलग ध्यान दखना मैं एक तरफ तो एडिशन के बारें बात करों दूसरे लोग मुल्टिप्लाइं के बारें बात करों यह दो बैसिक से ऑपरशने जिट के बारें हम बात चीट करते अब यह कमिटेटिव क्या होता है कि आपने कोई भी दूए लिमेंट लिये लिया तो उसकी जो वेल्यू वह बी प्लस एक एक उलोटी इसमें समझाने वाली कोई बात है नहीं है ना सेम चीज यहां पर भी एंटू बी करो चाए बी टू एक रों क्या रहता है तो इसको बन इसको बोलते हैं एक रम भी नहीं वहता है रूल ठीक है अब मैं थड़ के उपर आता हूं थार्ड रूल हमारे पास क्या है थार्ड देखते हैं आई डेंकिटी एना उसको बन बोलते हैं एक्जिस्टेंश और एडिटिव आइडेंटिटी वैसे आपने पड़ रखा होगा बस हम एक रिवीजिन के रूप में इसको लिख रहे हैं इसको बोलते हैं हिंद्रिम क्या बोलेंगे एडिटिव का मनलोगता योज आइडेंटिटी का मनलोगता तत्समक है ना योज तत्समक का अस्तितु यह पन देख रहे हैं सेम चीज यहां पर भी आएगी है ना लेकिन यहां पर क्या लिखा हो आएगा existence of multiplicative identity है ना तो यहां पर multiplier के लिए बात कर रहा है तुसको आप यह के दो गुणन तत्समक है ना गुटन तत्समक के बारे मँबात करने चीज हमारको और योज तत्समक के बारे बात करने चीज hayat यहां पर इसका कहने का मत्तब रहे है आच्छे किया होता यह इसको आप रहे है थे तो आपको मैं यह बताऊं कि आपके पास कोई एक element है आप वो element को नाम दे दे जैसे कोई एक element लिया A आपने लिया यहाँ पर A ठीक है A में आप कौन से number को aid करेंगे कि आपको वापिस से A मिल जाए बास समझेगा A में आपने कौन से number को plus किया है कि वापिस से आपको A मिल जाए तो जो number आपने plus किया है यह आपका कहलाएगा identity किसकी identity जोड की same कहान इधर भी A के अंदर आप कौन से number का multiply करने वाले हैं कि आपको फिर से A मिल जाए तो आपने जो multiply number करवाया उसको पन बोलते है identity ठीक है अब यह multiply के लिए करवाया इसको बोलेंगे इसको multiplicative identity है ना यह A के लिए करवाया इसको बोलेंगे additive identity बास समझ में आरी है अब A कोई भी number हो सकता है है ना तो आप क्या बताएंगे आप A में 0 को ही तो plus करेंगे अगर आपने A में 0 को plus कि आप वापिस से A मिल गया यहाँ पर क्या मिला जिरो मिला और यहाँ पर वन मिला इसका मलद समझ में आया क्या आया कि आपके पास जोड का जो तत्समक होता है यह यह तत्समक किसी भी number का वो कितना होता है जीरो और मैं यहाँ पर बात करूँ गोड़न तत्समक की और वो कितना होता है वन देखो यह किसी भी real number के लिए बात करो मैं किसी भी real number के लिए आप किसी को कहना हो जो कोई कह रहा हो इसा 205 का बताओ 205 में कि मैं क्या प्लस करों कि मुझे वापिसे 200 बात भी लेगा तो जीरो जो हर नंबर के लिए यह तरस्मक के लाएगा और यह जो एक है वहर अगर हम देखे अगर हम देखे है को सब्सक्राइब क्या है इन वर्स ओर देख लाता है का एक्जिस्टेंस कि ओफ additive inverse है इसे दा लिखते हो inverse है ना inverse के बारे हम बात कर लाते है सरी inverse क्या है है ना inverse को बोलते हैं प्रतिलों प्रतिलों का अस्तित्व additions के लिए भी और multiplicative के लिए दोनों के लिए ठीक है तो additions के लिए यहां लिख देंगे multiply के लिए अब इस चीज़ को समझेगा आपने कोई एक element लिया A आपने कोई एक element लिया A, A में आप किस number से आप inverse निकला ना operation तो आपका plus का यह addition ही कह रहा है A में आप कौन सा number plus करेंगे कि आपको यहां पर योज्य तद्समक मिल जाए योज्य तद्समक sorry योज्य तद्समक ठीक है अब यहां पर यह अपना block बना हुआ और अभी थोड़ देरे पहले हमने किया A में plus किया यह block है इसमें भरने वाले अपर कोई number योज्य तद्समक कितना है था 0 तो A का जो प्रतिलोंग बनेगा वो कितना बनेगा minus A clear समझ में आके अगर हम example के वरेंब बात करें for example ठीक है 3 का योज्य तद्समक बताओ कितना हो जाएगा minus 3 minus 4 का बताओ तो कितना हो जाएगा for क्योंकि हमको क्या लाना एंसर लाना जीरो और जीरो क्या हमारा योज्य तद्समक ठीक है तो ये प्रतिलोंग आपको मिलेगा इसको अबर किसे रीड करेंगे का प्रतिलोंग माइनस 1 3 का प्रतिलोंग मांटस 3 माइनस 4 का प्रतिलोंग और कुन सा प्रतिलोंग है यह जोड के लिए इसको पर बोलते है योज्य तद्समक सॉरी तस्को प्रतिलोंग बोल geliyor हाँ ठीक एदू है नो तो यह चीज अपने को किसके लिए करने है एक तो एडिशन के लिए करने है multiply के लिए यह एक खान इए किसर ए में multiply करवाएंगे यह अपने को क्या मिल जाए गुणन तद्समक हमको यहाँ पर मिलना चीए गुणन तद्समक इसको बोलते हैं multiplicative inverse इसको हम बोल सकते हैं MI Multiplicative Inverse तो A में हम कौन सा नंबर को Multiply करवाने वाले हैं कि हमें यहाँ पर A के मिल जाए गुणत तत्समक अभी जस्ट पेले अपर थोड़े पेले निकाले तो क्या मिलेगा हमको Minus A मिलेगा Clear? तो आप मुझे बताइए 4, sorry, Minus A नहीं यहाँ पर मिलेगा 1 upon A क्या मिलेगा 1 upon A तभी तो 1 आएगा ठीक है? अब 4 Example अगर मैं बात करूँ 4 Example तो हम क्या बात करेंगे सर? कि 4 का आप Multiplicative Inverse बताओ क्या हो जाएगा 1 upon 4 यह clear होगे बात समझ मारी है तो यह अपने पास चीजे ध्याम में रखनी चीज़िए तो यह एक basic सा concept था अब हम यह देखेंगे कि यह चारोग चारोग किसी numbers में या भी रवारा जो सेर्टेव उसमें operate होते हैं या नहीं होते हैं इस चीज़ को लेके आपन रेक्ट कर सकते हैं जो अपना number system जो चलता है उसको read करने पढ़ने के दो वीदिया आपने पास तो एक तो जो वीदी होती है अपने पास उसको बोलते बाद genetic method genetic method उसको हिनिम बोलते हैं परम परागत परम परागत वीदि अपने परमपरा बोल दियो रही परमपरा सधियों तो चल या रही है वह एक तो यह है दूसरी बार होता है एक्जियोमेटिक एक्जियोमेटिक method इसको बोलते हैं अभी ग्रहतिय वीदि इन दो वीदियो के परपन बात करने वाला है तो हमारा जो मेन उद्देश रहेगा वह इसके उपर रहेगा क्या होता है तो आपको मैं genetic method के बारें बताओं तो यह परमपरा चली आ रही है सधियों से कि भई हमने जो आधार माना वो प्राकत सक्ख्या के समूचे को आधार माना हमने क्या किया और दीरे दीरे गनित का विकास किया मैस का विकास हुआ तो दीरे दीरे हमारे को इस N से आई मिला हम को मिला कि क्यूं बड़ते बड़ते हें हमारे पासस आव्य न? बबक से कि रावे का विस्तार हमने ड्यक डेकले की वे इस में क्या होगा कि कछ परीङशी आहीं आपको दे दी गई इसमें क्या होता है कि एक मेंटिशन था जर्बन का मेंटिशन था जी पीनो नाम था उसका इसको पियानो भी कहते हैं जी पीनो नाम है ना इसमें के बादे में कुछ जान करी अर उसको अपर संत्य इसने क्या कहा हमारे को इसने पहले बात यह बोली कि जो आपका एक जो है वह सबसे पहला प्राकश्चय अइसा बोला एंड जो कहा एंड बिलॉंगमक्स तुए हे उसका बनाएंगे से एक टो है ऐसा एक नहीं चाण तो इसने बोला कि एक जो ही वह प्रकत संह है ठीक है इसने बोला और अपने मान लिया, कोई अब्जेक्शन नहीं किसे आया क्यों आया हम इसके ऊपर बात्चित नहीं कर सकते यह परपरा इसमें बना दी और अपने फोलो किया तीसे बुला कि यदि को एक नंबर ले लो एफ विलोंगस तुए अ बहुत यह लो एफ विलोंगस तुए तो इसको टंक से कर लेता ना इसा दूसरी बात क्या बोली कि यदि एन विलोंगस तुए मतलब एन को एक प्राकत संख्या है तो एन प्लस भी जो होगा वो प्राकत संख्या होगी इसका मतलब यह क्या कह रहा है कि अगर दो एक प्राकत संख्या होना टू विलोंगस तुए लिखा मैं अगर दो प्राकत सं कर रहा हैं कि तुछ कोई प्राकर की मिलेक यह इसले का तीसरी बात क्या वोला कि एक जो वो किसी भी प्राकर सन्थ्या का परिवर्ति नहीं है परिवर्ति का मतलब यह कहते हैं कि सक्सेसर मतलब किसी भी नंबर के जो पहले एक नहीं आ सकता बहुत किसी भी नंबर में प्लस वन करते हैं जिसे मैं यह कह सकता हूँ यह कोई एक नंबर ले लिया N, N में प्लस वन करोगे तो आपको कभी भी एक नहीं मिलेगा आप यह बता सकते हैं किस में प्लस वन करेंगे तो आपको वन मिलेगा जेरो कोई प्राकाशन की होता ही नहीं नहीं प्राकाशन दो नंबर का परिवर्भ दिस्त है न। अगर अबने पास दू नॉफ्स बराबर अन्मच है तो आप फिक हो दोनों और अपन को बता है यह कुछ बाते और और अपनको पत हैju अग्ले नहीं और यह चीजा हमको ध्यान हो नीनिशें तो यह चीज़ हमारे पास से एक चीज़ और बताए इसने बाचे पॉपटिव में यहां रिख दो प्राकश संख्या का कोई भी समूचे जिसमें एक हो तो क्या करा है प्रत्यक संख्या n के लिए इसका परिवर्थी n प्लस हो तो सभी प्राकर्स्थन क्योंगे मलब यह कहना चाहरा है अगर कोई एक element a belongs to a है और यह क्या कह रहा है a belongs to a there implies a plus belongs to a तो जो set बनेगा a वो क्या होगा पुरा प्राकर्स्थन क्या होगा कुल मला के बात यह कहना चाहता है की अगर किसी समुच्चे में मान लेते हैं वो समुच्चे a है a में अगर एक आ जाए और एक में एक प्लस रोगिता होगा दो होगा, दो में प्लस होगा, तीन होगा तीन में प्लस क्यादा, चार, पानच है ऐसे पूरा-पूरा सेड बन जाएगा और वो किसका समुच्छ होता है तो हम इसको प्राकस संक्या का समुच्छ भी बोल सकते हैं तो यह हमारा जनेटिक मेथर दा इसके बारे में हमको इतनी ही जानकर रखने हैं एक्साम के पॉइंट विस से इंपोटेंट भी नहीं लेकिन इस चीज़ हमको आनी भी चाहिए अब क्या होता है हम आगे बात करते हैं हमारा एक्जियोमेटिक मेथर के बारे हो यह इंपोटेंट है और यहां से आपका में चेप्टर तो यह से शुरू होता है तो हम आगे बात करते हैं एक्जियोमेटिक मेथर उसको हिनिम बोलते हैं क के अभी गरेई थी वीदी क्या होता है तो यह पूरा-फूरा कंशिप किस पर चलेगा और पर चलेगा और और के उपर आने के लिए आपको चार प्रोपर्टी की जानकर रहे हो थी वन टू ठी और फॉर वन में होता है एक्स्टेंड एक्जिम्स को बोलते हैं एक्स्टेंड बोलते हैं इसको दूसरा आपन बोलते हैं फिल्ड एक्जिम्स तिसरा होता है ओडर्ड एक्जिम्स फॉर्थ होगा कम्प्लिटनेश एक्जिम्स रहे होगा ही आधा हैना इनका है क्थी भी लीक्टित है अपन प्रसात है अभी गरहती एक्जिम्स को बोलता प्रसात है अभी गरहती है कि फिर फिल्ड का मतलब तो फिल्ड ही होता है फिल्ड को फर हैने में शेत्र कह सकते हैं शेत्र है और का मतलब था क्रम अब इसमें से जो मैंने यह लिखा है न फिल्ड यह मौस्ट इन्पोर्टेंट पार्ट है यह आपके बीस देखिए अगर आपके इस पांची किताब बढ़ने वाले हो तो उनमें से कम शिकम चार किताबों में विल्ड आने वाला है अगर आपको फिल्ड की प्रोपर्टी किसे प्रसार से चार्ट बेपर में कम से कम शिλ से आपको 20 से 20-25 मार्कस मिलिया है यह इस मिला इनपोर्टेंट ऩहीए तधीं आपक तो यह में याद रहना चाहिए अब इसमें हम पहली प्रोपेटिए परटे एक्स्तेंड एक सबीशिम लेक इसम्त में कुछ नहीं म catalog प्र दो वास्तोर संख्याओं को आधार मांन करने वाले प्रसार वीदिया में करा है कि जो वास्तोर संख्याओं के से आर आर में कम से नमबर अवय्योव होने चिए अवय्योव अवय्योव अवश्य है अपने सागे चिल्ट कि अवश्य है अच्छा ऐसा क्यों चलिए इसको अपन देखते हैं अलग लग वह क्यों हो वह यह अच्छा इसमें बास समझेगा कि अभी कि निदे मैंने आपको बताया हमारे पास दो पर चलते हैं एक तो एडिशन और अगर मैंने आपको लिखके दिया यह प्लस लिखार तीन अटा बता हो कर सकते हो क्या चलिए मैंने आपको लिखा थी इंटू बता हो जाए और भी जब तक हमारे पास दूसरा अव्यों नहीं होगा आप काम कैसे करेंगे तीन में आप किसको प्लेस्कों करेंगे तो हमको कम से कम दो अव्यों टो आपको और एक ही अभी हो गया तो क्या होगा देखो जैसे आपको दो अलग-अलेमेंट चाहिए तो तीन वो चार आपको भी लिख दो ना तो यह किना चाहरा आएगे एक आर में कम से कंग वोगोटों होने ही चाहिए तो यह हमारा पहला कंश्प्ट शेंद एक जिम्स तो फिल्ड एक्जिम्स मोंस्ट इंपर इंप्रटेंट ना है ध्यान रखना है फिल्ड जो है वो बहुत-जादा इंपोर्टेंट एंपर इंपर्टेंट है हम इसको नेक्स लेक्ष्रों पढ़ने वाले हैं अभी तक फिल्ड का आपने नाम सुनाएं और कल हम कल जब भी अपने लेक्स लास ले आपको इस फिल्ड के बारे में डिटेल में लेकर जाएंगे फिल्ड होता का और कैसे वर्ण करता है इस सब चीज़े पर फिल्ड के बारे में समझेंगे तब तक के लिए जो आपको आज बताया है उसको लिखिए नौट किजिए थैंक यू